नमस्ते, आज की कहानी है जहाँ लक्ष्मी क़ैद है और इस कहानी के लेखक हैं राजेंद्र यादव। राजेंद्र यादव जी को हिंदी साहित्य में लोकप्रियता हासिल है। वे एक अच्छे कथाकार तो हैं ही, साथ ही साथ उन्होंने हंस पत्रिका का संपादन भी किया है। इस रूप में भी उन्हें काफ़ी ख्याति प्राप्त है। कुछ ही वर्ष पूर्व उनकी मृत्यु हुई और इस कहानी को उनके कथा संग्रह से लिया है और उस कथा संग्रह का नाम इसी कहानी पर है, जहाँ लक्ष्मी क़ैद है। तो इस कहानी में हम देखते हैं कि पूंजीवादी मनोवृत्ति के चलते एक स्त्री की समूची अस्मिता को कैद बना लेने का हादसा व्यंग की शक्ल में उभर कर आया है। रूपाराम जो एक व्यापारी है, वह अपने अर्थार्जन के लिए अपनी ही पुत्री, जिसका नाम लक्ष्मी है, उसको अपने घर में कैद कर लेता है। उसे पैसा जोड़ना है, पैसा जोड़ने की हवस है और उसके कारण लक्ष्मी की यह स्थिति हो जाती है कि वह मानसिक रूप से अस्थिर हो जाती है। पूंजीवादी व्यवस्था में कैद लक्ष्मी गोविंद नाम का जो पात्र इस कहानी में है, उससे अपने आप को बचाने के लिए, अपना उद्धार करने के लिए कहती है। लेकिन गोविंद में इतना साहस नहीं है कि वह उसका उद्धार करे या उसे बचा कर वहाँ से कहीं दूर ले जाए। कहानी हम शुरू करते हैं जहाँ लक्ष्मी क़ैद है, लेखक राजेंद्र यादव, और इसका वाचन मैं अल्पना वर्मा कर रही हूँ। यह एक लंबी कहानी है जिसका पहला भाग यहाँ दिया जा रहा है। ज़रा ठहरिए, यह कहानी विष्णु की पत्नी लक्ष्मी के बारे में नहीं है। लक्ष्मी नाम की एक ऐसी लड़की के बारे में है जो अपनी कैद से छूटना चाहती है। इन दो नामों में ऐसा भ्रम होना स्वाभाविक है, जैसा कि कुछ क्षण के लिए गोविंद को हो गया था। एकदम घबराकर जब गोविंद की आंखें खुली तो वह पसीने से तर था और उसका दिल इतने जोर से धड़क रहा था कि उसे लगा कि कहीं अचानक उसका दिल धड़कना बंद ना हो जाए। अंधेरे में उसने पांच छह बार पलकें झपकाईं। पहली बार तो उसकी समझ में ही ना आया कि वह कहाँ है, कैसा है। एकदम दिशा और स्थान का ज्ञान उसे भूल गया। पास के हॉल की घड़ी ने एक का घंटा बजाया तो उसकी समझ में ही ना आया कि वह घड़ी कहाँ है, वह स्वयं कहाँ है और घंटा कहाँ बज रहा है। फिर धीरे धीरे उसे ध्यान आया। उसने अपने गले का पसीना पोंछा और उसे लगा उसके दिमाग में फिर वही खट खट गूंज उठी है जो अभी गूंज रही थी। पता नहीं सपने में या सचमुच ही।
अचानक गोविंद को ऐसा लगा था कि जैसे किसी ने किवाड़ पर तीन चार बार खट खट की हो और बड़े गिड़गिड़ाकर कहा हो, मुझे निकालो मुझे निकालो। और वह आवाज़ कुछ ऐसे रहस्यमय ढंग से आकर उसकी चेतना को कोचने लगी कि वह बौखला कर जाग उठा। सचमुच ही यह किसी की आवाज़ थी या महज उसका भ्रम? फिर उसे धीरे धीरे याद आया कि यह भ्रम ही था और वह लक्ष्मी के बारे में सोचता हुआ ऐसा अभिभूत सोया था कि वह स्वप्न में भी छाई रही। लेकिन वास्तव में यह आवाज़ कैसी विचित्र थी, कैसी साफ थी। उसने कई बार सुना था कि अमुक स्त्री या पुरुष के स्वप्न में आकर कोई कहता, मुझे निकालो मुझे निकालो। फिर वह धीरे धीरे स्थान की बातें भी बताने लगता और वहाँ खुदवाने पर कड़ाहे या हांडी में भरे सोने चांदी के सिक्के या माया उसे मिलती और वह देखते देखते मालामाल हो जाता। और कभी-कभी ऐसा हुआ कि किसी अनाधिकारी आदमी ने उस द्रव्य को निकलवाना चाहा तो उसमें कौड़ियाँ और कोयले निकले, या फिर उसके कोड़ फूट आया, या घर में कोई मृत्यु हो गई। कहीं इसी तरह धरती के नीचे से उससे तो कोई लक्ष्मी नहीं पुकार रही। वह बड़ी देर तक सोचता रहा। उसके दिमाग में फिर लक्ष्मी का किस्सा साकार होने लगा। वह मोह आच्छन्न सा पड़ा रहा। दूर कहीं दूसरे घड़ियाल ने फिर वही एक घंटा बजाया। गोविंद से अब नहीं रहा गया। रजाई को चारों तरफ से बंद रखे हुए ही बड़े संभाल कर उसने कोहनी तक हाथ निकाला। लेटे लेटे ही अलमारी के खाने से किताब कॉपियों की बगल से उसने अधजली मोमबत्ती निकाली। वहीं कहीं से खोजकर दिया सलाई निकाली और आधा उठकर, ताकि जाड़े में दूसरा हाथ पूरा ना निकालना पड़े, उसने दो तीन बार घिसकर दिया सलाई जलाई। मोमबत्ती रोशन की और पिघले मोम की जो मोम है उसकी बूंद टपकाकर उसे दवात के ढक्कन के ऊपर जमा दिया, मोमबत्ती को रख दिया। धीरे धीरे हिलती हुई रोशनी में उसने देख लिया कि किवाड़ पूरी तरह बंद है। दरवाजे के सामने वाली दीवार में बने जाली लगे रोशनदान के ऊपर दूसरी मंजिल से हल्की हल्की जो रोशनी आती है वह भी बुझ चुकी थी। सब कुछ कितना शांत हो चुका था। बिजली का स्विच यद्यपि उसके तख्त के ऊपर ही लगा था, लेकिन एक तो जाड़े में रजाई समेत या रजाई को छोड़कर खड़े होने का आलस, दूसरे लाला रूपा राम का डर। सुबह ही कहेगा, गोविंद बाबू बड़ी देर तक पढ़ाई हो रही है आजकल, जिसका सीधा सीधा अर्थ होगा बड़ी बिजली खर्च करते हो।
फिर उसने चुपके से, जैसे उसे कोई देख रहा हो, तकिए के नीचे से रजाई के भीतर ही भीतर हाथ बढ़ाकर वह पत्रिका निकाल ली और गर्दन के पास से हाथ निकालकर उसके सैंतालीसवें पन्ने को बीसवीं बार खोलकर बड़ी देर घूरता रहा। एक बजे की पठानकोट एक्सप्रेस जब दहाड़ती हुई गुजर गई तो सहसा उसे होश आया। सैंतालीस और अड़तालीस जो पन्ने उसके सामने खुले थे, उनमें जगह जगह नीली स्याही से कुछ पंक्तियों के नीचे लाइनें खींची गई थीं। यही नहीं, उस पन्ने का कोना मोड़कर उन लाइनों की तरफ विशेष रूप से ध्यान खींचा गया था। अब तक गोविंद उन या उनके आसपास के लाइनों को बीस बार से अधिक घूर चुका है। उसने शंकित निगाहों से इधर उधर देखा और फिर एक बार उन पंक्तियों को पढ़ा। जितनी बार वह उन्हें पढ़ता, उसका दिल एक अनजान आनंद के बोझ से धड़क कर डूबने लगता और दिमाग उसी तरह भन्ना उठता जैसा उस समय भन्नाया था जब यह पत्रिका उसे मिली थी। यद्यपि इस बीच उसकी मानसिक दशा कई विकट स्थितियों से गुजर चुकी थी, फिर भी वह बड़ी देर तक काली स्याही से छपे कहानी के अक्षरों को स्थिर निगाहों से घूरता रहा। धीरे धीरे उसे लगा जैसे यह अक्षरों की पंक्ति एक ऐसी खिड़की की जाली है जिसके पीछे बिखरे बालों वाली एक निरीह लड़की का चेहरा झांक रहा है। और फिर उसके दिमाग में बचपन की सुनी कहानी साकार होने लगी। शिकार खेलने में साथियों का साथ छूट जाने पर भटकता हुआ एक राजकुमार अपने थके मांदे घोड़े पर बिल्कुल वीराने में समुद्र के किनारे बने एक विशाल सुनसान किले के नीचे जा पहुंचा। वहां ऊपर खिड़की में उसे एक अत्यंत सुंदर राजकुमारी बैठी दिखाई दी, जिसे एक राक्षस ने लाकर वहां कैद कर दिया था। छोटे से छोटे विवरण के साथ खिड़की में बैठी राजकुमारी की तस्वीर गोविंद की आंखों के आगे स्पष्ट और मूर्त होती दिखाई दी और उसे लगा जैसे वही राजकुमारी उन रेखांकित छपी लाइनों के पीछे से झांक रही है। उसकी गालों पर आंसुओं की लकीरें सूख गई हैं और उसके होंठ पपड़ा गए हैं, चेहरा मुरझा गया है और रेशमी बाल मकड़ी के जाले जैसे लगते हैं, जैसे उसके पूरे शरीर से एक आवाज़ निकलती है, मुझे छुड़ाओ, मुझे छुड़ाओ। गोविंद के मन में उस अनजान राजकुमारी को छुड़ाने के लिए जैसे रह रहकर कोई कुरेदने लगा। एक आध बार तो उसकी बड़ी प्रबल इच्छा हुई कि अपने भीतर रह रहकर कुछ करने की उत्तेजना को वह अपने तख्त और कोठरी के बीच में बची दो फीट चौड़ी गली में घूम घूम कर दूर कर दे।
तो क्या सचमुच लक्ष्मी ने यह सब उसके लिए लिखा है? लेकिन उसने तो लक्ष्मी को देखा तक नहीं। अगर अपनी कल्पना में किसी जवान लड़की का चेहरा लाए भी तो आखिर कैसे? वह आखिर कैसी हो? कुछ और भी बातें थीं कि वह लक्ष्मी के रूप में एक सुंदर लड़की के चेहरे की कल्पना करते डरता था। उसकी ठीक शक्ल सूरत और उम्र भी नहीं मालूम उसे। गोविंद यह अच्छी तरह जानता था कि यह सब उसी के लिए लिखा गया है। ये लाइनें खींचकर उसी का ध्यान आकृष्ट किया गया है। फिर भी वह इस अप्रत्याशित बात पर विश्वास नहीं कर पाता था। वह अपने को इस लायक भी नहीं समझता था कि कोई लड़की उसे इस तरह के संकेत करेगी। यूँ शहरों के बारे में उसने बहुत कुछ सुन रखा था, लेकिन यह सोचा भी नहीं था कि गांव से इंटर पास करके शहर आने के एक हफ्ते में ही उसके सामने ऐसा सौभाग्यपूर्ण बात आ जाएगी। पर वह जब जब इन पंक्तियों को पढ़ता तब तब उसका सिर इस तरह चकराने लगता जैसे किसी दस मंजिले मकान से नीचे झांक रहा हो। जब उसने पहले पहले ये पंक्तियां देखी थी तो इस तरह उछल पड़ा था जैसे हाथ में अंगारा आ गया हो। बात यह हुई थी कि चक्की वाले हॉल में वो ईंटों के तख्त जैसे बने चबूतरे पर बड़ी पुरानी काठ की यानी लकड़ी की संदूचकी के ऊपर लंबा पतला रजिस्टर खोलकर दिन भर का हिसाब मिला रहा था गोविंद। तभी लाला रूपा राम का सबसे छोटा नौ दस साल का लड़का राम स्वरूप उसके पास आ खड़ा हुआ। यह लड़का एक फटे पुराने से चेस्टर की, जो साफ ही किसी बड़े भाई के चेस्टर को कटवाकर बनाया गया होगा, उसकी जेबों में दोनों हाथों को ठूंसे पास खड़ा होकर उसे देखने लगा। गोविंद जब पहले ही दिन आया था और हिसाब कर रहा था तभी यह लड़का आकर खड़ा हुआ था। उस दिन लाला रूपा राम भी थे, इसीलिए सिर्फ यह दिखाने को कि वह उनके सुपुत्र में भी काफ़ी रुचि रखता है, उसने नियमानुसार नाम, उम्र और स्कूल क्लास आदि पूछ लिए थे। नाम राम स्वरूप, उम्र नौ साल, चुंगी प्राइमरी स्कूल में वह चौथी कक्षा में पढ़ता था। फिर तो सुबह शाम गोविंद उसे चेस्टर की छाया से ही जानने लगा था। शक्ल देखने की ज़रूरत ही नहीं होती थी। चेस्टर के नीचे नेकर पहने होने के कारण उसकी पतली टांगें खुली रहती और वह पाँव में बड़े पुराने किरमिच के जूते पहने रहता, जिनकी फटी निकली जीभों को देखकर उसे हमेशा दुमकटे कुत्ते की पूंछ का ध्यान हो आता था। थोड़ी देर बाद उसका लिखना ताकते रहकर लड़के ने चेस्टर के बटनों के कसाब और छाती के बीच में रखी एक पत्रिका निकालकर उसके सामने रख दी और बोला, मुंशी जी, लक्ष्मी जी जी ने कहा है हमें कुछ और पढ़ने को दीजिए।
अच्छा कल देंगे, मन ही मन भन्ना कर उसने कहा। यहाँ आकर उसे जो मुंशी जी का नया खिताब मिला है, उसे सुनकर उसकी आत्मा खाक हो जाती है, यानी उसे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। मुंशी जी नाम के साथ जो एक कान पर कलम लगाए, गोल मैली टोपी, पुराना कोट पहने मुड़े तुड़े आदमी की तस्वीर सामने आती है, उसे यह बीस बाईस साल का युवक गोविंद संभाल नहीं पाता। लाला रूपाराम उसी के गांव के हैं, शायद उसके पिता के साथ दो तीन जमात पढ़े भी हैं। शहर आते ही आत्मनिर्भर होकर पढ़ाई चला सकने के लिए किसी ट्यूशन इत्यादि या छोटे छोटे पार्ट टाइम काम के लिए लाला रूपाराम से भी वह मिला तो उन्होंने अत्यंत उत्साह से उसके मृत बाप की याद दिलाते हुए कहा कि भैया तुम तो अपने ही बच्चे हो, ज़रा हमारी चक्की का हिसाब किताब घंटे आध घंटे देख लिया करो और मज़े में चक्की के पास जो कोठरी है उसमें पड़े रहो, अपने पढ़ो। आटे की यहाँ तो कमी है नहीं। और अत्यंत कृतज्ञता से गदगद वह उनकी कोठरी में आ गया। पहली रात हिसाब लिखने का ढंग समझाते हुए लाला रूपाराम मोतियाबिंद वाले चश्मे के मोटे मोटे कांचों के पीछे से मोर पंखी के चंदोवे सी आंखें, दिखती आंखों और मोटे होंठों से मुस्कुराते उसका सम्मान बढ़ाने को मुंशी जी कह बैठे तो वह चौंक पड़ा। लेकिन उसने निश्चय कर लिया था कि यहाँ जम जाने के बाद वह विनम्रता से इस शब्द का विरोध करेगा। राम स्वरूप से मुंशी जी नाम सुनकर उसकी भौहें तन गई, इसलिए उसने उपेक्षा से उसे वह उत्तर दिया था। राम स्वरूप ने फिर अनुरोध किया, कल ज़रूर दे दीजिएगा। और गोविंद ने जवाब दिया, हाँ भाई ज़रूर देंगे, दांत पीसकर कहा, लेकिन चुप ही रहा। वह अक्सर लक्ष्मी का नाम सुनता तो था, लेकिन उसने उसे देखा नहीं था। हालांकि उसकी कोठरी बिल्कुल सड़क की तरफ अलग ही पड़ती थी, लेकिन उसमें पीछे की तरफ जो एक जालीदार छोटा सा रोशनदान था वह घर के भीतर नीचे की मंजिल के चौक में खुलता था। लाला रूपाराम का परिवार ऊपर की मंजिल में रहता था। नीचे सामने की तरफ पंचक्की थी, पीछे कई तरह की चीज़ों का स्टोर रूम था। इस लक्ष्मी नाम के प्रति उसे उत्सुकता और रुचि इसलिए भी बहुत थी कि चाहे कोठरी में हो या बाहर, पंचक्की के हॉल में हर पांचवें मिनट पर उसका नाम विभिन्न रूपों में सुनाई देता था। लक्ष्मी बीबी ने यह कहा है, रुपए लक्ष्मी बीबी के पास हैं, चाबी लक्ष्मी बीबी को दे देना। और उसके जवाब में जो एक पतली तीखी सी अधिकारपूर्ण आवाज़ सुनाई देती थी, उसे गोविंद पहचानने लगा था।
अनुमान से उसने समझ लिया था कि यही लक्ष्मी की आवाज़ है, लेकिन स्वयं वे कैसी है उसकी एक झलक पर देख पाने को उसका दिल कभी-कभी बुरी तरह तड़प सा उठता था। लेकिन पहले कुछ दिनों उसे अपना प्रभाव जमाना था, इसलिए वह आंख उठाकर भी भीतर देखने की कोशिश न करता था। मन ही मन उसने समझ लिया कि यही लक्ष्मी है, इतना ही काफ़ी है, यही महत्वपूर्ण है। दिक्कत यह थी कि भीतर कुछ भी तो दिखाई नहीं देता था। सड़क के किनारे तीन चार दरवाजे वाले इस चक्की के हॉल के बाद एक आठ दस फीट लंबी गली थी। चौक के ऊपर लोहे का जाल पड़ा था। उस पर से ऊपर वाले जब गुजरते थे तो लोहे की झंझनाहट से पहले तो उसका ध्यान हर बार उधर चला जाता था। बच्चे तो कभी-कभी और भी उछल उछल कर उस पर कूदते थे। यहाँ से जब तक किसी बहाने पूरी गली पार ना की जाए कुछ भी दिखना संभव नहीं था। चूँकि गुसलखाना और नल आदि उसी चौके में थे, जिनकी वजह से नीचे प्रायः सीलन और गीलापन रहता था, इसलिए सुबह चौक में जाते हुए अत्यंत सीधे लड़के की तरह निगाहें नीचे किए हुए भी वह ऊपर की स्थिति को भांपने का प्रयत्न करता रहता था। ऊपर सिर उठाकर आंख भर देख पाने की उसकी हिम्मत नहीं थी। अपनी कोठरी का एकमात्र दरवाज़ा बंद करके तखत पर चढ़कर मकड़ी के जाले और धूल से भरे जालीदार रोशनदान से झांक कर उसने वहां की स्थिति को भी जानने की कोशिश की थी, लेकिन यह कमबख्त जाली कुछ इस ढंग से बनी थी कि उसके फोकस में पूरा सामने वाला छज्जा और एकाध फुट लोहे का जाल भर आया था। उसके अतिरिक्त उसे कुछ नहीं दिखाई दिया। वहां कई बार उसे लगा जैसे दो छोटे-छोटे तलुए गुजरे। बहुत कोशिश करने पर टखने दिखे। हाँ, हैं तो किसी लड़की के पैर, क्योंकि साथ में धोती का किनारा भी झलका था। उसने गहरी सांस ली और तख्त से उतरते हुए बड़े एक्टराना अंदाज में छाती पर हाथ मारा और बुदबुदाया, अरे लक्ष्मी जाले में एक झलक तो दिखा देती। मुंशी जी, तुम देख तो रहे हो, लिखते क्यों नहीं? राम स्वरूप ने जब देखा कि गोविंद धीरे धीरे होल्डर का पिछला हिस्सा दांतों में ठोंकता हुआ हिसाब की कॉपी में अपलक कुछ घूरे जा रहा था, तो पता नहीं कैसे यह बात उसकी समझ में आ गई थी कि वह जो कुछ सोच रहा है उसका संबंध सामने रखे हिसाब से नहीं है। उसने चौंक कर लड़के की तरफ देखा और चोरी पकड़े जाने पर झेंप कर मुस्कुराया। तभी अचानक एक बात उसके दिमाग में कौंधी, यह लक्ष्मी रामस्वरूप की बहन ही तो है, जरूर उसका चेहरा इससे काफी मिलता जुलता होगा।
इस बार उसने ध्यान से राम स्वरूप का चेहरा देखा कि वह सुंदर है या नहीं। फिर अपनी बेवकूफ़ी पर मुस्कुराकर एक अंगड़ाई ली। चारों तरफ़ ढीले हुए कंबल को उसने फिर से कस लिया। अप्रत्याशित प्यार से बोला अच्छा मुन्ना, कल सुबह दे देंगे। उसकी इच्छा हुई कि वह उससे लक्ष्मी के बारे में कुछ बात करे, लेकिन सामने ही चौकीदार और मिस्त्री सलीम काम कर रहे थे। असल में आज वह भी थक गया था। अचानक व्यस्त होकर बोला और जल्दी जल्दी हिसाब करने लगा। दुनिया भर की सिफारिशों के बाद उसका नाम कॉलेज के नोटिस बोर्ड पर आ गया कि वह लिए गए लड़कों में से एक है कॉलेज के लिए। आते समय कुछ किताब और कॉपियाँ भी खरीद लाया था। सो आज वह चाहता था कि जल्दी से जल्दी अपनी कोठरी में ले, लेटे अपने कमरे में वापस जाए और कुछ आगे पीछे की बातें दुनिया भर की बातें सोचता हुआ सो जाए। सोचे लक्ष्मी कौन है कैसी है वह उसके बारे में किससे पूछे? कोई उसका हम हम उम्र विश्वास का आदमी भी तो नहीं है। किसी से पूछे और रूपाराम को पता चल जाए तो? लेकिन अभी तीसरा ही तो दिन है। मन ही मन वह अपने पास रखी पत्रिकाओं और कहानी की पुस्तकों की गिनती करते हुए सोचने लगा कि इस बार उसे कौन सी देनी है। आगे जाकर जब काफ़ी दिन हो जाएँगे तो वह चुपचाप उसमें एक ऐसा छोटा सा पत्र रख देगा जो किसी दोस्त के नाम लिखा गया हो या उसकी भाषा ऐसी होगी जो पकड़ में ना आ सके। भूल से चला गया। पकड़े जाने पर वह आसानी से कह सकेगा, उसे तो ध्यान ही नहीं था कि इसमें पर्चा रखा है। बीस जवाब हैं। अपनी चालाक बेवकूफ़ी की कल्पना पर वह मुस्कुराने लगा। जिसके विषय में इतना सब कुछ सोच रहा है, वह उसी लक्ष्मी के पास से आई हुई तो पत्रिका है। उसने इसे अपने कोमल हाथों से छुआ होगा, तकिए के नीचे सिरहाने भी यह रखी रही होगी। लेट कर पढ़ते हुए हो सकता है सोचते सोचते छाती पर भी रखकर सो गई होगी। और उसका तन मन इन सब बातों को सोचते हुए गुदगुदा उठा। क्या लक्ष्मी उसके विषय में बिल्कुल ही ना सोचती होगी? हिसाब लिखने की व्यस्तता में भी उसने गर्दन मोड़कर एक हाथ से पत्रिका के पन्ने पलटने शुरू कर दिए और एक कोना मुड़े पन्ने पर अचानक उसका हाथ ठिठक गया। अरे, यह किसने मोड़ा है? एक मिनट में हज़ारों बातें उसके दिमाग में चक्कर लगा गईं। उसने पत्रिका उठाकर हिसाब की कॉपी पर रख लिया। मुड़ा पन्ना पूरा खुला था। छपे पन्ने पर जगह जगह नीली स्याही से निशान देखकर वह चौंक पड़ा। ये किसने लगाए हैं? उसे खूब अच्छी तरह ध्यान है, ये पहले नहीं थे।
मैं तुम्हें प्राणों से अधिक प्यार करती हूँ। उसने एक नीली लाइन के ऊपर पढ़ा। आए, यह क्या चक्कर है? वह एकदम जैसे बौखला उठा। उसने फौरन ही सामने बैठे मिस्त्री सलीम और दिलावर सिंह को देखा। वे अपने में ही व्यस्त थे। उसकी निगाह अपने आप दूसरी लाइन पर फिसल गई। मुझे यहाँ से भगा ले चलो। अरे, तीसरी लाइन, मैं फांसी लगाकर मर जाऊंगी। और गोविंद इतना घबरा गया कि उसने फट से पत्रिका बंद कर दी। शंका से इधर उधर देखा, किसी ने ताड़ तो नहीं लिया। उसके माथे पर पसीना उभर आया और दिल चक्की के मोटर की तरह चलने लगा। पत्रिका के उन पन्नों के बीच में ही उंगली रखे हुए उसने दोनों घुटने के बीच उसको छुपा लिया। यहीं कहीं दूर से रंग बिरंगे कवर की तस्वीर को देखकर वह कमबख्त चौकीदार ही न मांग बैठे। उन पंक्तियों को एक बार फिर देखने की इच्छा उसके मन में आई, लेकिन हिम्मत नहीं पड़ी। क्या सचमुच ये निशान लक्ष्मी ने ही लगाए हैं? कहीं किसी ने मजाक तो नहीं किया? लेकिन मजाक उससे कौन करेगा, क्यों करेगा? ऐसा उसका कोई परिचित भी तो नहीं है। यहाँ की तीन दिन में ऐसी हिम्मत कर डाले। उसने फिर पत्रिका निकालकर पूरी उलट पुलट डाली। नहीं नहीं, निशान वही है, बस। वह उन तीन लाइनों को फिर से एक साथ पढ़ गया। उसे ऐसा लगा जैसे उसके दिमाग में हवाई जहाज भन्ना उठा हो। गोविंद का दिमाग चकरा रहा था, दिल धड़क रहा था और जो हिसाब वह लिख रहा था वह तो जैसे एकदम भूल गया। उसने कलम के पिछले हिस्से से कान के ऊपर खुजलाया, खूब आंखें गाड़ कर जमा और खर्च के खानों को देखने की कोशिश की, लेकिन बस नस नस में सन सन करती कोई चीज़ दौड़े जा रही थी। उसे लगा उसका दिल फट जाएगा और आतिशबाजी के अनार की तरह दिमाग फूट पड़ेगा। अब वह किससे पूछे कि यह सब निशान किसने लगाए हैं? क्या सचमुच लक्ष्मी ने? इस मधुर सत्य पर विश्वास नहीं होता। मैं चाहे उसे ना देख पाया हूं, उसने तो ज़रूर ही मुझे देख लिया होगा। अरे ये लड़कियां बड़ी तेज़ होती हैं। गोविंद की इच्छा हुई अगर उसे इसी क्षण शीशा मिल जाए तो वह लक्ष्मी की आंखों से एक बार अपने को देखे, कैसा लगता है। लेकिन यह लक्ष्मी कौन है? विधवा है, कुंवारी है, विवाहिता है, परित्यक्ता है, क्या है, कितनी बड़ी है, कैसी है? उसकी नस नस में एक प्रबल मरोड़ सी उठने लगी कि वह अभी उठे और दौड़कर भीतर के आंगन की सीढ़ियों से धड़ाधड़ चढ़ता हुआ ऊपर जा पहुंचे। लक्ष्मी जहां भी जिस कमरे में भी बैठी है उसके दोनों कंधे झकझोर कर पूछे, लक्ष्मी लक्ष्मी, क्या यह सब तुमने लिखा है? तुम नहीं जानते लक्ष्मी मैं कितना अभागा हूँ। मैं कतई सौभाग्य के लायक नहीं हूँ। और सचमुच इस अप्रत्याशित सौभाग्य से गोविंद का हृदय इस तरह पसीज उठा कि उसकी आंखों में आंसू आ गए।
डोरी से लटकते हुए बल्ब को अपलक देखता हुआ वह अपने अतीत और भविष्य की गहराइयों में उतरता चला गया। फिर उसने धीरे से अपनी कोरों में भरे आंसुओं को उंगली पर लेकर इस तरह झटक दिया जैसे देवता पर चंदन चढ़ा रहा हो। उसका ढीला पड़ा हाथ अब भी पत्रिका के पन्ने को पकड़े था। एक बार उसने फिर उन पंक्तियों को देखा। मान लो लक्ष्मी उसके साथ भाग जाए, कहाँ जाएंगे वे लोग, कहाँ रहेंगे, कैसे रहेंगे, उसकी पढ़ाई का क्या होगा, बाद में पकड़ लिए गए तो? लेकिन आखिर यह लक्ष्मी है कौन? लक्ष्मी के बारे में प्रश्नों का एक झुंड उसके दिमाग पर टूट पड़ा, जैसे शिकारी कुत्तों का बाड़ा खोल दिया गया हो या एक के बाद एक सिर पर कोई हथौड़ी की चोटें कर रहा हो, बड़ी निर्ममता से, क्रूरता से, जैसे छत पर से अचानक गिर पड़ने वाले आदमी के सामने सारी दुनिया एक झटके के साथ एक क्षण में चक्कर लगा जाती है, उसी तरह उसके सामने सैकड़ों हजारों चीजें एक साथ चमक कर गायब हो गईं। ईंटों के ऊंचे चौकोर तख्तनुमा चबूतरे पर पुरानी छोटी सी संदूचकी के आगे बैठा गोविंद हिसाब लगा रहा था, हिसाब लिख रहा था और अभी हिसाब ना मिलने के कारण जो कच्चे पुर्जे यहाँ वहाँ बिखरे थे वे यूं ही बिखरे रहे। उसने खुले लेज़र जो रजिस्टर बही खाता है उस पर अपनी कोहनियाँ टिका दी और हथेलियों से आंखें बंद कर ली। कनपट्टी के पास की नसें चटक रही थीं। ऐसा तो कभी देखा सुना नहीं, सिनेमा उपन्यासों में भी देखा सुना नहीं। सचमुच इन निशानों का क्या कोई मतलब है? क्या लक्ष्मी ने ही ये लाइनें खींची हैं? हो सकता है किसी बच्चे ने ही खींच दी हो। इस संभावना से थोड़ा चौंक कर गोविंद ने फिर पन्ना खोला। नहीं, बच्चा क्या सिर्फ इन्हीं लाइनों के नीचे निशान लगाता? और लकीरें इतनी सधी और सीधी हैं कि किसी बच्चे की हो ही नहीं सकती। किसी ने उसे बेकार परेशान करने को निशान तो नहीं लगा दिए? हो सकता है वह लक्ष्मी बहुत चुहलबाज हो और जरा छकाने को उसी ने सब कुछ किया हो, यानी उसे परेशान करने के लिए किया हो। यद्यपि गोविंद इस तरह आंखें बंद किए सोच रहा था, लेकिन उसे मन ही मन डर था कि मिस्त्री और दरबान उसे देखकर कुछ समझ ना जाए। सबसे बड़ा डर उसे लाला रूपाराम का था। अभी रुई भरी सकल पोरों वाली सिलाई की मैली सी पूरी बाहों की मिर्जई पहने और उस पर मैले चीकट युगों पुरानी अंडी लपेटे धीरे धीरे हाँफते हुए बेंत टेकते हुए बड़े कष्ट से सीढ़ियां उतर कर वे आएंगे। अचानक बेंत की खटखट से चौंक कर उसने जो आंखों के आगे से हाथ हटाए तो देखा सचमुच ही लाला रूप राम चले आ रहे हैं। अरे कमबख्त, याद करते ही आ पहुंचा।
बैठे हुए देख तो नहीं लिया। उसने झट पत्रिका को घुटने के नीचे और भी सरका लिया और सामने फैले पुर्जों पर आंखें टिकाकर व्यस्त हो गया। मिस्त्री और चौकीदार के खुसुर फुसुर बंद हो गई। गली सी पार करके जब लाला रूपाराम ने प्रवेश किया, मोटे मोटे शीशों के पीछे से उनकी आंखें बड़ी होकर बड़ी भयंकर दिखती थीं। आंखों और पलकों का रंग मिलकर ऐसा दिखाई देता था जैसे पीछे मोर पंख के चंदावे लगे हों। सिर पर रुई भरा कंटोपा था और उसके कानों को ढकने वाले मोटर के मडगार्ड जैसे कोने अब ऊपर मुड़े हुए थे और पौराणिक राक्षसों के सींगों का दृश्य उपस्थित कर रहे थे। चेहरा उनका झुर्रियों से भरा था, चश्मे का फ्रेम नाक के ऊपर से टूट गया था, उसे उन्होंने डोरा लपेटकर मजबूत कर लिया था। दांत उनके नकली थे, शायद ढीले भी थे, क्योंकि उन्हें वे हमेशा इस तरह मुंह में चला चला कर पीछे सरकाए रखते थे जैसे च्विंगम चबा रहे हों। गोविंद को उनके इस मुंह चलाने और मुंह से निकलती तरह तरह की आवाज़ों से बड़ी उबकाई आती थी। जब वे उसे बात करते तो वे प्रयत्न करके अपना ध्यान उस ओर से हटाए रखता। लाला रूपाराम की गर्दन हमेशा इस तरह हिलती रहती जैसे खिलौने वाले बुढ़े की गर्दन का स्प्रिंग ढीला हो गया हो। घुटनों तक मैली कुचैली धोती और मिलिट्री के कबाड़िया बाजार से खरीद कर लाए गए मोज़ों पर बांधने की पट्टियां, जो शायद उन्हें गठिया के दर्द से भी बचाती थी, बिना फीते के खींसे निपोरते फटे पुराने बूट, उन्हें देखकर उसे हमेशा ऐसा लगता जैसे कि इस आदमी का अंत समय निकट आ गया है। जब लाला रूपाराम पास आए तो उनके सम्मान में चेहरे पर चिकनाई वाली मुस्कान लाकर उनकी तरफ देखते हुए स्वागत किया गोविंद ने। ईंटों के चबूतरे पर लगभग 200 स्याही के दाग, छेद वाली दरी पर राम स्वरूप के उसे सट कर खड़े होने से एक मोटी सी सिकुड़न पड़ गई थी। उसे हाथ से ठीक करके उसने कहा, लाला जी यहाँ बैठिए। लाला जी ने हाँफते हुए बिना बोले ही इशारा कर दिया कि नहीं, वे ठीक हैं। वे टिन की कुर्सी पर ही उसकी ओर मुंह करके बैठ गए और हाँफते रहे। असल में उन्हें सांस की बीमारी थी और वे हमेशा प्यास से कुत्ते की तरह हाँफते रहते थे। उनके वहां बैठने से एक बार तो गोविंद कांप उठा कि कहीं कमबख्त को पता तो नहीं चल गया, कुछ पूछने ताछने तो नहीं आया। हालांकि रूपाराम इस समय खा पीकर एक बार चक्कर जरूर लगाते थे, लेकिन उसे विश्वास हो गया हो ना हो बुढ़ा ताड़ गया है। उसका दिल धसक उठा। रूपाराम अभी हाँफ ही रहे थे, गोविंद सिर झुकाए ही हिसाब किताब जोड़ता जा रहा था। आखिर स्थिति संभालने की दृष्टि से उसने कहा, लाला जी आज मेरा नाम आ गया कॉलेज में। लाला जी ने खांसी के बीच में ही कहा, अच्छा। वह एक हाथ से डंडे को धरती पर टेके थे, दूसरे हाथ में कलाई तक गोमुखी बंधी थी, जिसके भीतर उंगलियां चला चला कर वह माला घुमा रहे थे। उनका वह हाथ टोटा सा लग रहा था।
वातावरण का बोझ बढ़ता ही चला जा रहा था कि एक घटना हो गई।
तो यह था कहानी का पहला भाग। कहानी को यहीं हम विराम देते हैं और दूसरे और अंतिम भाग के साथ मैं जल्द ही वापस आऊँगी। तब तक के लिए इंतज़ार कीजिए। धन्यवाद।